Hello friends, life today is about a rat race. हमारे पास जो भी है वो इनफ नहीं है, हमारे फ्रेंड के पास हमसे ज़्यादा है and we want to be happy only if we get what our friend has. तो अगर हमारे पास एक डिग्री है तो हमारे फ्रेंड के पास अगर दो डिग्री है तो हम सेकेंड डिग्री लेने के बाद ही खुश होंगे। हमारे पास अगर वन बी एच के का फ्लैट है तो हमारे फ्रेंड के पास टू बी एच के का, तो हम टू बी एच के लेके ही ठीक होंगे। अगर हमारे पास मारुति ऑल्टो है तो हम खुश तभी होंगे जब हमें मर्सिडीज़ सी टू हंड्रेड मिलेगी, अदरवाइज़ जो प्राप्त है वो पर्याप्त नहीं है। So whatever we have we are not grateful for that and most importantly we are cribbing कि हमारे पास जो है वो इनफ क्यों नहीं है। सो फॉर एग्जाम्पल, आप कोई भी एक नॉर्मल डिग्री करते हैं, आपको पाँच लाख की नौकरी मिलती है। Option A is to feel very grateful about that five lakh rupees job, because अगर आप अपने आसपास देखें ऐसे लाखों लोग आपको मिलेंगे जो पाँच लाख रुपए पर एनम का जॉब फोर्टी, फोर्टी फाइव, फिफ्टी की एज पे भी नहीं कमा पाते। Option B is to crib कि मेरे फ्रेंड को तो पंद्रह लाख का जॉब मिला है, बीस लाख का जॉब मिला है, पच्चीस लाख का जॉब मिला है, देखो मेरे पास तो सिर्फ पाँच लाख का जॉब है। So my five lakh in comparison to his twenty five lakhs is nothing. What do I do? Crib. इससे प्रॉब्लम क्या है कि आप यूनिवर्स को एक नेगेटिव एनर्जी दे रहे हैं कि मेरे पास जो है वो पर्याप्त नहीं है, I will crib, I will complain, and भगवान को फिर ये लगता होगा कि जब इसको पाँच लाख का जॉब दिया, ये इतना दुखी है, तो इससे अच्छा तो मैं उसको ये पाँच लाख का जॉब दे देता जिसके पास दो लाख का जॉब है, वो खुश हो जाता, एंड इसको रगड़ते हैं, इसको डेढ़ लाख दो लाख का जॉब देके छोड़ देते हैं, इसको डिग्री नहीं देते, ये पाँच लाख तक लेवल पर अभी नहीं पहुंच पाता। जस्ट इमेजिन, लाइफ में हम जब भी क्रिप करते हैं तो मेरी मॉम ने मेरे को एक कहा था कि इसको वन स्टेप बैक ले जाओ अपनी लाइफ को और इमेजिन करो कि तुम वहाँ पहुँच जाओ जहाँ पे तुम थे आज से दो साल पहले, और बोले अब वहीं हो, यहाँ तक ही नहीं पहुँचे और अब यहाँ तक पहुँचने का कोई चांस भी नहीं है, तो कैसा फीलिंग होगा? तब आपको लगेगा अरे यार मैं तो दो लाख पे पहुँच गया, पाँच लाख ही अच्छे थे। इस फीलिंग के साथ आप देखेंगे कि आपका पूरा पर्सपेक्टिव चेंज हो जाएगा। नहीं तो पाँच लाख वाला दस लाख वाले को खोज रहा है, दस लाख वाला बीस लाख वाले को खोज रहा है, बीस लाख वाला चालीस पे पहुंच रहा है और पाँच चालीस वाला अस्सी और अस्सी वाला एक साठ, ये रेस चले जा रहा है। अब लोग देखते हैं, लोग क्विकली जॉब शिफ्ट करते हैं फॉर सैलरी हाइक्स, उसका मेजर रीज़न यही होता है, thirty percent hike, thirty percent hike, thirty percent hike. Cultural fitment, whether you are enjoying the job, whether that alignment is there between you and the organizational goals, वो सब कोई नहीं देखना चाहता। बस जैसे थर्टी परसेंट हाइक मिला लोग जंप कर देते हैं। इनफैक्ट लोग आजकल नोटिस पीरियड में भी थर्टी परसेंट हाइक का तो ऑफर लेटर मिल चुका है, उसके ऊपर अगर कोई और ट्वेंटी फाइव परसेंट हाइक दे दे तो सोने पे सुहागा ना।
I am loyal only to my CTC, which is good. But what I am just trying to tell you is कि जो प्राप्त है वो पर्याप्त अगर हो तो यू आपके अंदर एक इंटरनल हैप्पीनेस होगा, एक सुकून होगा, which in turn will help you think more constructively of how you are going to reach the next level instead of just cribbing. जब आप क्रिब करते हो, आप नेगेटिव फोर्सेस के साथ डील करते हो, ये यूनिवर्स को तो आप देते हो, आपके अपने इंटरनल सिस्टम को भी आप बहुत डैमेज करते हैं। इसीलिए आप देखेंगे कि by the time a lot of us are reaching forties and forty five and fifties, BP, sugar, thyroid, heart issues, people are having heart attacks at the age of 40, 45. ऐसा क्यों हो रहा है? बिकॉज एक general sense of disenchantment with what we have is the major problem with the world today. And social media designed in a manner to create this discontent is further fueling this. Because मैं मंदारमनी घूम के आया हूँ, मैं खुश था, बट मेरा फ्रेंड कश्मीर घूमने चला गया तो मैं दुखी हो गया। और जो मेरा फ्रेंड कश्मीर घूमने गया था उसने देखा कि भाई उसका फ्रेंड तो स्विट्ज़रलैंड घूमने गया था और वो फिर वो भी दुखी हो गया। यही है विडंबना कि आप कब तक दौड़ोगे, and it is like a self defeating cycle, because आप जहाँ तक पहुँचोगे आपको पता चलेगा कि वहाँ से भी एक लेवल आगे लोग हैं। तो आपको लगता होगा, बहुत सारे मिडिल क्लास लोग मेरे आपके जैसे को लगता होगा कि 50 लाख, 60 लाख, 1 करोड़ रुपया अगर हो जाए बैंक में तो भैया एकदम रॉकिंग हो जाएगा। बट जिसके पास 1000 करोड़, 10,000 करोड़, 50,000 करोड़ भी है ना, वो भी भाग रहा है। क्यों भाग रहा है उसको भी नहीं पता, बट उसको लगता है कि जब तक ट्रेडमिल में भागते नहीं रहेंगे तो पीछे छूट जाएंगे, पीछे छूट गए तो छूट ही जाएंगे। Very very difficult to strike that fine balance between ambition and happiness, satisfaction. So यही एक पॉइंट मैं आपको आज देना चाहता हूँ कि क्या जो प्राप्त है वो पर्याप्त है। Is that a philosophy that you can live with, a philosophy that can keep you happier and make you strive for better things in life? Let us discuss in the comment section कि आपका इसके ऊपर क्या व्यू है। Bye bye.